हेलो एव्रिवन तो भाई सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों से माफी माँगना चाहूंगा क्योंकि भाई मैं काफी टाइम से आप लोगों के लिए वीडियो नहीं ला पा रहा हूं इसका रीजन यार ये है कि भाई मैं क्या बता हूं मेरी जिन्दगी में यार कुछ ऐसा अंधेरा सा चाह गया है कि यार सवेरा होने का तो नाम ही नहीं ले रहा है खैर एनिवे जो भी है भाई मैं फिर से आप लोगों को सौरी बोलता हूं और नेक्स टाइम जो भी है मैं वीडियो जल्दी से जल्दी लाने की कोसिस करूँगा और इसी सिलसले में मैंने आज टाइम निकाला है भाई और मिला है मेरे को तो भाई मैं आप लोगों के लिए वीडियो सूट करने के लिए आज मैं यहाँ पर आया हुआ था और भाई मैं बताओं आप लोगों को कुछ बताने से पहले आप ये देख रहे हो मैं एक फ्लाइवर पर खड़ा हुआ हूँ और ये जो फ्लाइवर है ये भाई है इसको चौक का फ्लाइवर जो भी न्यू स्पेसली बनाया हुआ है और ये जो रोड है ये यूटर्न है बिसे के लिए आप देखोगे तो यहाँ से आप सेक्टर 29 के लिए निकल जाओगे सीधे आप जाओगे तो आगे निकल सकते हो और यहाँ से अगर पीछे जाएंगे तो ये इसको चौक का लैंडिंग है तो हम चलेंगे नीचे और मैं आपको बताओँ भाई आज का ये वीडियो है यह स्पेसली फोर भाई यहाँ पे एक्चली है क्या सीन पहले मैं बता दूं सीन यहां का ऐसा है कि यहां पर आगे जा आप जैसे कलब में आप जाओ बात करो नॉर्मल डिसकसन चल रहा है सेम ऐसा ही है बाई ओपन ली ओपन ली रोड पे कोई देखने वाला नी कोई रोकने वाला नी तो मेरा ऐसा ही सिस्टम है यहाँ पे जो भी है तो मैं आप लोगो को आज मैं दिखाऊंगा और बने रहना वीडियो में और जो भाई मेरे चैनल पे नए है वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना भाई देखरों बालवाल भी कुछ जादा बड़े हो गए साहित लग रहा है कटवाने पटेंगे भाई डाड़ी वाड़ी भी बड़ी हो गई है डोंट वरी भाई मैं चलते हैं हम अपनी लोकेशन पे और आप लोगों को दिखाता हूँ का आज मैं कहां जाने वाला हूँ और क्या है जो भी है तो उसकी असलियत हम जानेंगे वहां पे चलके तो बने रहना वीडियो में लैट स्टार्ट वैसे भाई गुडगाउं की भी बात करें तो भाई यह भी एक मोडन सिटी में भाई तब्दील होता जा रहा है देखा जाए उस तरीके से तो रीजन भाई कुछ जादे डवलप्मेंट चल रही है यहां पे और हम अपनी जगह पे भाई पहुंचने वाले हैं और मैं आप लोगो को दिखाता हूँ कि क्या है यहां पर प्रक्या नहीं है तो देखते हैं यह भाई आप इस साइड में तो भाई पहले आप देख रहो यह ओटो टैक्सी स्टैंड बगेरा यह सब खड़ा हुआ है और म पूरा उपर का यहां से लोगो मतलब पैदल जाना हो और इसके पीछे अगर आप देखोगे तो यहां पे देखोगे वाई पीछे काफी यादा आपको लोग दिखे रहेंगे जो मैं आपको पीछे चलके दिखाता हूँ आपको मैं दिखाओं अगर तो आप यह देख सकते बाइ सामने मेरे पीछे बेक साइड में इतने लोग खड़े होंगे यहाँ पर काफी जादा भीड लगी हुई है असपास आपको दिखेगा अगर तो देख रहे हो कितनी भीड लगी हुई है यहाँ पर काफी जादा डिसकर्शन चल रहा है लोगों के बीच में और इस सारे होई है मैं आपको बताओं तो अगर हम साइड में यहां से चलते हैं अंदर मैं आपको थोड़ा पास ने जाकर भी दिखाऊंगा इसका क्या सिस्टम है क्या नहीं है आप देख रहे हो फुली मतलब खुला खुले आम डिसकर्शन चल रहा है बिल्कुल खुले आम लाइक कल बगेरा में जाओ उपनली डिसकर्शन करो और यहां पर देख रहो काफी यादा भीड है इस साइड में और इस साइड में आप देखो के तो खुले आम डिसकर्शन है बागी साइड से चलते हैं हम भी बात करके देखेंगे जितना हो सके मैं आपको लोग को दिखाने को और है कि क्या सिस्टम होँ सब्सक्राइ कि रिखें़ ändandra है आम देख रहें आप लोग खुले हम यह पता नहीं आप पुलीस आ अगया जोबी है पता ने भाई बागए देखरो इस्टेंड वाले सारे लोग जो भी है निकल रहे हैं भाई यह तो सारी भागने लगए भाई यहां से तो सारे देख रहे हो आप लोग सारी ओटो ओटो में यह एक ओटो भड़ा यह दो ओटो भड़ा देख रहे हो आप यह स्टेंड वाले सारे भगा रहे हैं लोग बागे बने रहना आगे चलता हूं दिखाता हूं मैं आप लोगो यह फिर आएंगे लोटके या फिर आगे जाके जो भी है तो बने रहना देखेंगे फिर से तो मेरे भाई यह लोग यहां से निकल लिए और भाई पदा चला की PCR की वैन आई हुई थी भाई मैं बता हूं यह लोग भागे नहीं है ना यह कहीं बाग के जाएंगे यह लोग क्या करते हैं उसी के नीचे यह सारी मतलब अभी का टाइम जो है अलमस्स साठे नो हो रहे हैं तो बाई नो साठे नो के बाद आप जब आओगे तो आपको दिखेगा यह बें तक इवनिंग यह दो पर मैं ना दिखता हूं बट नाइट में स्टार्ट हो जाता है तो नाइट के अलमस्स देखर हो इस लड़का बाद कर रहा है और बाई मतलब के खुल्यां भाई देख रहर हो गाड़ी में वहां मतलब यक तरीके से बाद Чी चल रही है और देख रहे हूं यह तीन लड़के यह ओटाओं में बैठ के यह यह देख रहो कितनी एक दो तीन चार पांथ शे साथ उदर देख रहे हो कितनी सारी लड़के खड़ी हुई है मैं थोड़ा जूम करूँ कैमरा एक बार रुप जाओ मैं दिखाता हूं आपको थोड़ा सा जूम करके शेघ करता है में दिखकने क्या आपकर चार में पिछे यह हुए सामने रही है इतरा है इसका और दो आपको दोबार बहलां शेये गत्वर ठीक कैमरे से मैं और रही है कि छला यह भाई और पीछे आपका पूरा एमजी रोड स्टार्ट हो जाता है और यहीं से आप नीचे अगर आप इधर आओगे सुखराली की तरफ बस टैंड की तरफ जो और टोट से जाता है आप देख रहो यहां पर नीचे भाई यह देखो यह देखो यह लड़का देखो बातचीत कर रह यह से पर आप देख रहा हुए अब घूमने लगी यह देखो गाड़ी रुकी यह बात किया है और यह तो आप पीछे देखो तो अभी बने रहना देखते रहो इस मोटी को देखो यह साइट डॉन लग दी भाई या फिर इनकी लीडर है इसने इसको पता नहीं कि आ दक्के वक्के मारके भी भगाया है गाली गूली दे रही थी इसको तो भाई सोचो जो गाली वाली दे सकती है तो बाई वो क्या कर सकती हाब वहां पर देखो कितनी भीड़ लग गई है एकितम से और ऐसा है यहां पर सीन मारका ज्र cavalmad अदर को यह बहुत आ कि यह सामने देखो यह और आगी के साइट से ताइप देख रहो यह चार पांच मनले यह हैं बाइब बनगे तो यह लोग को all around के वाइन इसको और दिखाते हमा है आप लोग को बैठ है हुए यह लोग अब इसमें चार- पांच भरे हुएं देख रहों तो से हुए हैं जैसे कोई आया नि कल लो से बस यह घूमता रहीगा, chill लेता रहेगा यह ओ ओ तो सामने यहां पर हर तरफ चारो साइड खुले हैं ने आप लोगो बताया कि यहला इपकौलने है चारो साइड का environment अगर मैं बात करूं तो यह सेड में बस्टेंड के लिए रोड जा रहा है इस सेड में यह पूरा इपकोचोग के लिए आ रहा है यह main आपका इस सेड में इपकोचोग flyover है तो मेरे भाई सेम ऐसा ही रोड है आप आओ कभी तो देख सकते हो जब भी आपका बागी मैं तो मना ही करता रहता हूँ आपको अपनी सारी वीडियो में बागी last decision में आप लोगों के ऊपर ठोड़ता हूँ फिर भी बागी मर्जी आप लोग ही होती है तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में जब तक के लिए टेक केर बाई टेक केर और टेक केर